आपको तीन तीन प्रॉब्लम से रिलीव देने में काफी मदद करेगा और ये तीन प्रॉब्लम कौन कौन से हैं पहला अगर वो बैक्टेडिल स्किन इंफेक्शन है अगर वो फंगल स्किन इंफेक्शन है या फिर आपके स्किन के ऊपर किसी तरह का सोरियोसिस हो गया है redness हो गया है, eating हो गया है या inflammation हो गया है, या किसी insect ने bite किया हुआ है, तो इनसे होने वाली problem को suppress करने के लिए ये काफे use होता है, इस cream का अगर आप brand name देखेंगे, तो इसे betonovate C के नाम से जान सकते हैं इसके अलग type भी आते हैं, तो betonovate C पे focus करिएगा, ये तो इसका brand name हो गया, असली में इसके अंदर कॉन कॉन से constituent होते हैं, उसके बारे में भी बताऊँगा, और उससे पहले इसके problem के बारे मताता हूँ कि ये कब काम आएगा, कुछ लोगों को ये drug prescribe किया गया होगा, इसलिए वो सक्ष करते वेश वीडियो तक आये हैं कि कैसे काम करता है और कुछ लोगों ने ऐसे ही अपने knowledge को बढ़ाने के लिए वीडियो पे आया हुआ है, तो देखे कई बार ऐसा होता है कि घर में बच्चे भी होते हैं, बड़े भी होते हैं इस पैसल इंफ्रेंस्टों में बच्चों की बात करूँ तो वो हर चीजों से खेलते रहते हैं कहां पे उनका body touch होता है, किस skin पे body touch होता है किन चीजों को वो touch कर लेते हैं किसी insect को touch कर लिया, क्या किसी flower की या किसी leaf को touch कर लिया गया और उसको फिर touch करने के बाद अपने skin पे वो जब हात रखते हैं तो उससे कुछ न कुछ chemicals उनके skin पे आने लगती है इससे या तो वो redness की और मढ़ेंगा मतलब बो जगा लाल हो जाएगी थोड़े से थोड़े चकत्य बन जायेंगे खुझली होने लगेगी या थोड़ा सा सूजन लगने लगेगा ये problem आप देख सकते हूँ दूसरा कोई bacterial infection हो गया हो कुछी को current से touch हो contamination आ गया हो तो bacterial आ गया हो या तो फंगल infection आ गया हो जैसे आप जानते हो कि अगर आप किसी particular part को each कर रहे हो खुझला रहे हो तो फिर उसके जो chemical mediators है उनकी spreading होने लगती है local part पे अब आटाकोइट कहते हैं local hormones कहते है फिर वो और ज्यादा खुझलाने लगता है और कुझलाते कुझलाते वो जगा लाग हो जाती फिर फिर फो दर्मासूजन भी आपको नजर आने लगता है ये एक problem तो उस problem को surprise करने के लिए कम करने के लिए ये cream use किया रहा सकता है याद रखिएगा ये cream केवल external application के लिए है internal कभी ना ले उसके लिए जरूरी है कि वो जगा साप, सुथरा, सूखा हो गीले जगा पे इस cream को apply ना करें इस cream के इस cream के मैं बात कर रहा था आपको बताने के लिए तो अब मैं बताता हूँ इस cream में दो main constituent हैं बाकी या तो exipients हैं या तो किसी तरीके के इसके base हैं जो कि आपको use नहीं होंगे as a medicine property वो एक exipients है इनके दो content कौन-कौन से हैं एक content का नाम है beta-methasone और दूतरा आपका cleoquinone ये दो drug ऐसे हैं जो अलग-अलग category को represent कर रहे हैं that is, this is the combination of this two drug पहला जो drug है हमारा beta-methasone ये एक ऐसी के डिगरी के drug है जिसे हम steroids कहते हैं ये steroids आपके skin के उपर होने वाले itching, redness, psoriosis या पि किसी तरह के जो inflammation है इसको suppress करने का काम करते हैं तो इसके इस drug के कारण से वो जो problem मैं आपको बताई अभी वो आप control कर सकते हो दूसरा जिसमें constituent है आपका kleoquinol ये एक ऐसा drug है जो broad spectrum antibacterial category का drug है although this is example of antibacterial इसके पास एक और property होती है जिसे हम बोते हैं antifungal property antibacterial समझ में आ गया होगा नाम से कि ऐसा drug जो bacteria के against में काम करता है that means bacteria की वज़ासे होने वाले problem को suppress करता है by inhibiting and killing the growth of bacteria दूसरा antifungal drug that means as a drug जो की fungal infection को कम करेगा उस fungus को जो की responsible this infection के लिए उसको खतम करने का काम करेगा तो ये दो category के drug है तो ये जो आपका drug है इस तरीके के आपके body में use हो सकता है as I said in earlier of the video कि ये बच्चों के लिए और बड़ों के लिए यानि कि हमारे लिए दोनों के लिए equally useful है जिसको भी problem नज़र आए वो आप लगा सकते हो ये एक OTC product तो मैं नहीं कह सकता कि आप इसे use करने बट एक बार recommendation अगर आप डॉक्टर देते हैं तो इसको आपको use करना चाहिए वैसे ही ये skin के उपर है तो इसे आप apply कर सकते हो मैंने कहा कि इसको OTC नहीं कर सकते है क्योंकि इसमें एक red ribbon है और ये indicate करता है कि ये prescription drug है तो इसे आप use तो कर सकते है externally बट उमीद करता हूँ कि आप चीजों को पहले जानेंगे इसके रूप में ये चीज़े दिखने ही लगती है तो आप इनको treatment तो कर सकते हो symptomatically लेकिन actual में problem क्या था जिसकी वज़य सा ये problem दिखने लगे वो surprise नहीं होगा इसलिए सबसे पहले जानकरी लेना जरूरी है डॉक्टर से मिल करके actual cause को पता लगाना जरूरी है ताकि आप उसकी cause तो खतम कर सकें तो आज के वीडियो के लिए इतना ही आपका बहुत बद्धनेवाद के आपने वीडियो को देखा यहां तक तेकिसो मच अगें टेक कियर